मंत्री परिश्ट के मेरे साथी स्रिमान राजनाथ्षी जी नौर्स इसके सभी आदर्णी मुख्यमंत्री स्विक्रन डिज्जुजी विभाग के सभी अधिकारी और पुलिस बेड़े के सभी लीडर्स आज जिन लोगों का सम्मान हुआ है उन सब को मैं रदे से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ चानक्य के समय से हम लोग पढ़ते आये हैं कि किसी भी राष्ट रक्षा के भीतर जीतना सामर्थ सस्त्र में होता है उससे ज्यादा सामर्थ ये सस्त्र किसके पास है उस पन निरभर रहता है और उससे भी आगे सस्त्र भी हो सस्त्र धारी भी हो लेकिन राष्ट रक्षा की सफलता की मूलधारा तो गुप्तचर तंत्र के सहारे ही चलती है जिस व्यवस्ता के पास उत्तम प्रकार की गुप्तचर व्यवस्ता होती है उस व्यवस्ता को कभी भी न सस्त्रधारी की जरुवत पड़ती है न कभी सस्त्र की जरुवत पड़ती है और सस्त्र के उप्योक्यतों कभी आवशक्ता ही नहीं रहती है और इसलिए रक्षा के खेत्र में सुरक्षा के विशे पर सर्वाधिक महत्वपुन को इकाई होती है तो वो होता है गुप्त चर्पंत्रा और उस ठेत्र में सेवा करने वाले उन अधिकारियों का सम्मान करने का मुझे अउसर मिला है मैं फिर एक बार उनकी इस उत्तम सेवा के लिए रदय से बहुत-बहुत अभिनंदन करता हूँ बढ़ाई देता हूँ सबको अश्यर्य हो रहा है कि इतने सालों से जो परंपरा चल रही थी उसे तोड़कर के दिल्ली के बार हमें गौहाटी क्यों ले जाए गया लेकिन आपने देखा होगा जिस दिल्ली में मिटिंग होती है तो आप अपनी भी बहुत व्रस्कताई लेकर क्या आते हैं आपको लगता है आये हैं तो चार काम और भी कर लें मिनिस्ट्री में चले जाएं सेक्रेटरिस को मिल रहें राज्जी के सवालों के पर थोड़ा ज्यान केंद्रित करें दिल्ली के बाहर जाने के कारण आप जब से आये हो तब से पूरी तरह एक दूसरे में घुल मिल गए होंगे यहां कोई और अक्टिविटी नहीं है इसलिए पूरा फोकस यहां के अक्टिविटी पर आया होगा और सबसे ज़्यादा लाव नौर्थ इस्ट में यहां के जो लोग हैं उनका इतना उत्सा बढ़ा होगा यहां के पोलिस बेड़ों को इतना उत्सा बढ़ा होगा तो अपने आप में यह थोड़ा सा ही बदलाओ कितने बड़े परिणाम ला सकता है यह अनुभाव आप भी करते होंगे हो सकता है आगे जाकर के आप भी करेंगे एक शुब शुरुवात है आगे भी हम चाहेंगे कि इस प्रकार के इवेंट दिल्ली के बाहर हुआ करें और राज्यों में जाते जाते कभी दिल्ली की भी बारी आएगे असा दे नहीं कि दिल्ली में नहीं आएगे लेकिन दिल्ली में जब कारकम होता है तो दिल्ली पुलिस का कोई रोली नहीं होता है वो भारत सरकार और एक विज्ञान भवन रेडिमेट रहता है और आप अपने भवनों में रहते हैं और चले आते हैं ये एक बदलाव है और ये बदलाव व्यवस्ता में प्राण बहुत आवशक होते हैं रोबोटी की व्यवस्ताएं नहीं चलती हैं व्यवस्ताएं जीवन्त होनी चाहिए व्यवस्ताएं प्राणवान होनी चाहिए व्यवस्ताओं में से प्राण शक्ति में इजाफा होना चा आपको सुनने में लगाना चाहता हूँ लेकिन एक दो विशह हैं जो आज मैं बताना चाहता हूँ देश आजाप होने के बाद 33,000 पुलिस के जवान देश की रक्षा के लिए शहीद हो जाए नागरीकों की सुक्सुविधा के लिए शहीद हो जाए एक घतना चोटी नहीं है लेकिन क्या पुलिस बेडे के लोगों को पता है कि अपने साथियों ने 33,000 लोगों ने भारत के नागरीकों की रक्षा के लिए अपने प्राण दे दिये हैं सामान्य नागरीक को तो पता होने का सवाली नहीं उत्ता है मुझे पहली आवश्यक्ता लगती है कि 33,000 बलिदान बेर्थन नहीं जाने चाहिए समाज में उनके प्रती सम्मान कैसे बढ़े वो भी तो किसी मा का लाल था और ड्यूटी के लिए मरा है वो लेकिन पता नहीं क्यों किसी ने किसी हालत के कारण इसके प्रती गुदरसिंता बरती गई है मैं चाहूंगा कि आप मैंसे एक छोटा सा टाक्ट फोर्स बने कुछ सीनियर अनुभवी लोगों का बने हम इस बलिदान की विरास्त को ऐसी कौन सी चीजों को इनकॉर्परेट करे ताकि कि हमेशा हमाशा के लिए हमारी प्रेरणा का कारण बने हम ऐसे प्रोटोकोल कैसे तै करें जिन प्रोटोकोल के कारण जो शहीद पुलीस है उसके शरीज की अंतेश्ठी तक की सारी क्रिया का एक प्रोटोकोल कैसे हो ताकि उसके सम्मान की और कोई व्यवस्था विक्षित है हर राज्य की अपनी एक पुलीस अकदमी होती है वहाँ न्यू रिकूटेट की ट्रेनिंग होती है क्या उनके अंदर एक सिलेबस उस राज्य के जितने भी पुलीस बेड़े के जमान शहीद हुई है उनके जीवन पर लिखी हुई एक किताब हो सकती है क्या हर राज्य की अपनी एक किताब होनी चाहिए ऑफिशल गवर्मेंट बूख होनी चाहिए जिसने प्राण दिया है किस अवसर पर दिया कैसे दिया कैसा साहत दिखाया कितनों की जिंदगी बचाई जो नई पीड़ी की पुलीस आएगी नया कॉंस्टेबल की भरती होगी और चीज सीखेगा इस किताब को भी उसको पढ़ना होगी उसको अपने आपको पता लगे का मेरे बेड़े में मेरे पहले इतने लोग बली चड़ चुके थे यह अपने आप में पीड़ी दर पीड़ी वो जुड़ता चला जाएगा नई हर साल किताब की नई एडिशन निकले क्या हम अभी ताय कर सकते हैं कि हर राज्जिक एक इबूक निकाले जिस इबूक में इन 33,000 बलीदानी लोग के बारे में सबकी फूटू साइद संबव न भी हो उस परिवार के पास हो तो लेनी चाहिए लेकिन एक इबूक हो वो जिस प्रदेश में बलीदान्त हुआ उस प्रदेश की भाषा में भी हो और नेशनल लेंग्वेजीज में भी हो प्रकल्ब छोटा होगा लेकिन प्रेणा अप्रम पार होगी उसी प्रकार से मैंने देखा है कि पुलिस वैलफेर के लिए कई छोटे कारिकम पूलिस डीपार्टमेंट करता रहता है सियने कलाकार आते हैं नुर्थिनाट्य का भी कारिकम करते हैं मुंबे वाले तो ज़्यादा ही करते हैं उस समय एक स्वएनियर भी निकालते हैं उस में एविटाजमेंट लेते हैं, fund collect होता है उसकी मारी क्यों में तो मैं गया नहीं हूँ, मैं जाना भी नहीं चाहता हूँ, लेकिन क्या हम यह तै कर सकते हैं, कि जाल में जब ऐसा सोवेदियन निकलेगा, उस सोवेदियर की मुख्य विशाय, उस वर्ष के, उस राज के, बलिदान हुए पुलीसों की जीवन गाता ही उ हमें तै करना होगा, उनके जीवन को ऐसे खतम नहीं होने देना चाहिए, वो शरीर से रहा या न रहा हो, लेकिन पुलीस बेड़े के लिए और समाज के लिए, वो कभी मरना नहीं चाहिए, यह हमारा धाईत्म है, आगे हुआ या न हुआ उसकी मिज़े, चर्चा करने का य कोई कारन नहीं बनता है, लेकिन आगे हो, इस पर बेड़े तो हम सोच सकते हैं, और मैं मानता हूँ, कि इन चीजों का बहुत बड़ा लाब होगा, दूसरे बात है, पुलीस वेलफेर, आगे तपस्वी बलिदानी अपसर होगा तो भी, परिवार की बेचेनी उसको बेचेन बनाती है, यह सरकार का और हम सब का दाईत तो हैं, कि हम पुलीस परिवार के वेलफेर के लिए कोई सिस्टेमेटिक वेवस्थाएं विक्सित कर सकते हैं, क्या, जैसे उनका परिवार के सब्का मेडिकल चेक वे कैसे हो, इंक्रूडिंग पुलीस के लोग, उनकी बच्चों के शिक्षा दिक्षा के सब्द में क्या हो, जादा तर नीचे तब के जो पुलीस के जवान है, उनकी रहने के सुविधाय कैसी है, उस पर हम कोई ध्यान दे सकते हैं, क्या, ऐसा नहीं है कैसा होता नहीं है, हमारे लिएक अच्छा है कि हमारे जो ग्रह मंंत्री जी एं, वो हिंदूसान के सबसे बड़े राज्य के मुख्य मंत्री रहे है, और इसलिए उनको इन विषयों की बहुत बारिकी का ज्यान है, और उनका हमार दस्वाह आने वाले दिनों म में बहुत काम आने वाला है मेरा भी सोभागे रहा कि मैं लंबे अर्से तक मुख्यमंतिर रहा तो होम डिपार्टमेंट अपने पास होने के कान उसकी बारिक्यों से मैं परिचित हूँ धरती पर क्या चल रहा है उससे में जानकार और इस कारण इस कारण संभावना है कि हमारी ये प्राइविरिटी है हम चाहते हैं कि हमारे पुलिस वेलफेर के काम को हम बैज्यानिक तरीके से विक्सित करें और मिनीमम इतना तो होना ही चाहिए ये अगर हम करेंगे तब देखे बहुत बड़ा परिवर्टनाएगा बहुत बड़ा बटलावाईगा कभी कबार हम पुलिस के लोगों का मुश्किल क्या होता है जी सामान ने मानवी के दिमाग में आप हिंदिस्तान की मुवी ने पता नहीं पुलिस को ऐसा प्रेंट करके रखा हुआ है मैंने अभी बहुत कम ऐसी मुवी देखी कि जहां पुलिस के त्याग और तप्रसिर्या की कोई कथा आई हो और उसके कान जन्मानत पर ऐसी छबी बन गई है हमने स्पेशली अफर्स करने चाहिए भारत सरकार ने को एक प्यार एजन्सी करकर के इस सारे फिल्म प्रोडूशर से मिलना चाहिए उनको बताना चाहिए भाई यह क्या कर रहे हो आप लोग अगर हम समाज की रक्षा करने वाली इतनी बड़ी शक्ति का सन्मान और गवर्व नहीं बढ़ाएंगे तो उनकी बुराईयां भी कम नहीं होगी हम परिवार में भी एक बच्चा गलती करता है तो बार बार गलती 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 दोहरा करके उसको ठीक नहीं करते हैं उसकी गलती ध्यान में रखते हैं लेकिन अच्छाईयों के और ले जाते हैं तो अच्छा अपने आप बनना शुरू हो जाता है कम्या होगी किसमें नहीं है लेकिन कम्यों को दूर करने का रास्ता भी दो होता है और वो समाज के सहीयोग के बिना संभव नहीं होता है और मैं चाहता हूँ कि एक लंबी दुरी की सोच के साथ भारत के पुलिस के सबंद भें लोगों की सोच बदली जा सकती है और धर्ती की हकीकत के द्वारा उसको किया जा सकता है कभी कबार क्या होता है पुलिस से जुड़ी हुई एक नेगेटिव खबर इतने दिनों तक मिडिया में च्छाही रहती है लेकिन उसी कालखंड में सेंकड़ों अच्छी चीजे हुई होती है वो कभी भी उजागर नहीं होती है कि मैंने जब मैं गुजरात में था तो एक छोटा प्रयोग किया था अगर आप लोगों को उचीत लगे तो आप उस प्रयोग पर सोचिये मेरे गुजरात छोड़ने के बाद क्या हुआ मुझे मालूम नहीं है उसमें कोई काम हो रहा है नहीं हो रहा है है लेकिन मैंने एक आगरे किया था हर पुलिस्थाने की अपनी वेब साइट और अ और वह पुलिस्थाना उश पुलिस्थाने में उस लिक में जो अच्छी से अच्छी समाज के सेवा की कोई गतिवीदी हुई हो कोई दुखी आया उसको बहुत अच्छे जंग से ठीच किया है किसी का बहुत नुक्षान होना था पुलिस पहुंच करके बचा लिया मदद कर ली हजारों घटा हैं कम नहीं है जी अब निराश मद होना आपके माध्यम से देश के बहुत अच्छे काम हो रहे है लेकिन आप ह कि उसको उजागर नहीं करते हैं क्या पुलिस थाने के अपनी वेबसाइट हो और हर हफ्ता एक सच्ची एन हंड़र्ट परसंट सच्ची होनी चाहिए पॉजिटिव स्टोरी हम ऑनलाइन रखें आप फिर उसको कभी देखी आपको ध्यान आएगा कितनी लाखों सकारात्मक चीजें पुलिस के माध्यम से हो रही हैं जो समाज का विश्वास पादा कर सकती है अर्टिपिशल कुछ भी करने की ज़रूत नहीं है है धरती पर है हर व्यक्ति आपको मिलेगा जो कहें कहां भाई मेरे जीवन में एकांथ बार तो पुलिस की मुझे अच्छी मदद मिल ग से और सकरिता से सोच करके उसको कैसे आगे बढ़ाया जाएं कैसे किया जाएं कि मिलेंगे तब इन विश्वा में विस्तार से बात करेंगे एक मेरे मन में है स्मार्ट पुलिस का मेरे मन में कंसेप्ट है स्मार्ट पुलिस इस स्मार्ट पुलिस स्मार्ट पुलिस बेड़ा इसको ले करके हम किस प्रकार से काम कर सकते हैं और जब मैं स्मार्ट पुलिस की बात करता हूं तब S strict लेकिन साथ साथ S for sensitivity police strict भी हो police sensitive M modern हो और mobility हो stagnancy नहीं हो लीए A alert भी हो accountable भी हो R reliable हो responsive हो T techno savi हो R trained हो smart police S for streak and sensible M for modern and mobility one A for alert and accountable R for reliable and responsive T for techno savi and train इन पांच बिंदो को लेकर के हम आगे बढ़े मुझे विश्वास है हम पूरे police बेड़े में एक नई जान भर सकते हैं एक नई चेतना भर सकते हैं फिर एक बार आज जिरकोई मुझे सन्मान करने का उसर मिला है उन सब को मैं बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ आगे भी इस प्रकार के पराक्रमों से भरा हुआ हमारा police बेड़ा सामान या नागरी की सेवा करने में उसको सुरक्षा देने में और सबसे बड़ी बात उसमें विश्वास पदा करने में हम सफल होंगे बाकी जब हम बिलेंगे तब इस सारसे बाते करेंगे बहुत-बहुत शुब कामना है धन्यवाद